अधिया आपके पास क्या है इंडॉक्टर यहां पर आपके पास करन्ट सोर्स है करन्ट सोर्स DC करन्ट सोर्स आई एस के रहते हैं अगर हम केस के किसी एल लगा है यहां पर केट्च अप्सक्राइंट लॉग तो पाई एस इकुल टू आई आर पैरल सर्कुट है प्लस पाई सी प्लस आइसी प्लस आई एक है अब आपको फाता है है कि बेसिक इक्वेशन होती है वो आई-सीज्ड्र वी और डीचिश्ट वी यह पैरल सार्कुट है तो वी एल इस इकल टू मिशर कैपिस्टर अंड कि पैरल में है तो वी यह और वी सी और वी आप ये तो नहीं देए तो क्यों अब यह तो पर ना तो वी सी भी आपके पास वी हो जाएगा तो यह equation बन जाएगी I, C is equal to C, T, V over T, T अच्छा, V is equal to I, R से हम I, R निकाल सकते हैं I, R आजाएगा आपके पास V, R, over R कियोंकि V के जो resistor के cross voltage V ही है तो I, R आपके पास I, R आजाएगा अच्छा, तो आपके पास जो equation बन गई हो क्या बनी V over R, C, D, V, C over D, T plus I, L अब I, L कैसे हम कर सकते हैं inductor की basic equation होती है V, L, E, G को L, D, I, or D, T I, L आपने calculate करना है I, L, O, D, T तो यह आप कर सकते हैं अगर आप इसको थोड़ा सा replace इसको यूं अगर कर ले है D, I, L यह हो जाएगा 1 over L, V, L, D, T अगर दोनों सेट को आप integrate कर दें तो 1 over L तो constant है यह I, L आजाएगा आपके पास 1 over L, V, L, D, T किनकि V और V, L है वो किसके बराबर है V के किनकि तिनों के cross vortex सेम है तो यह equation आपके पास बन जाएगी V, I, S, V is equal to V over R C, V, D, V, C over D, T यह हो जाएगा 1 over L यह हो जाएगा 1 over L integral of integral of V, L, D, T अगर एक दपा आपके दिस्पेक्ट टू, D, T इसको डिरेवेट कर दें तोनों साइट को यह आजाएगा आपके पास, I, S over D, T V over R है तो R तो constant है V को भी करूँगा 1 over R यह हो जाएगा D, V over D, T अगला क्या होगा C, D, V over D, T है इसको करूँगा तो डबल डिरेवेट बाजएगा C, V square V over D, T और अगला क्या होगा 1 over L, V, L आजएगा क्यूंकि integration और derivation आपस में क्या आजएगी? Cancel यह आजएगा आपके पास 1 over L V यह V आजएगा क्यूंकि आपके पास तीनों क्या प्रॉस वोल्टेज क्या है? सेम है यह equation आपके पास आगी अब I, C क्यूंकि DC करेंट इसको डिरेवेट करेंगे तो 0 आजएगा यह basic equation आगी 1 over R DV over DT plus C DV square over DT plus V over L गर तोड़ा से री रेंज करके देखनें इस इकल तो 0 होजएगा तोड़ा से री रेंज करेंगे यह सको तो यह होजएगा D square V over DT square plus 1 over R C DV over DT plus 1 over N C V is equal to 0 अब यह quadratic equation बन गई फैले हम यह करेंगे कि हम second order derivative है for example इसको हम नाम देते हैं DV over DT को यह slope होता है इसको नाम देते हैं और D square V over DT हो जाएगा M square यह equation आजेगे आपके पास M square M square 1 over R C M plus 1 over L C पास M square V अगर सब में से क्या ले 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 हैं हम constant ले ले हैं अगर मैं कहा रहता हम D by DT is equal to M और D square over DT square is equal to M square तो V यहां पर यहां पर आएगा इस तरह यहां पर V यहां पर यहां पर यहां पर यहां आएगा तो V हम constant ले ले लेते हैं सब में से common ले ले लेते हैं यह equation आजेगे आपके plus M square 1 over R C M 1 over L C into V 0 V हम अठा लेते हैं यह तो V square is equal to 1 over R C M plus 1 over L C this is a quadratic equation in M M is the variable तो यह हम कर चुके हैं पहले कि क्वाडिटिक एक्वेशन का जो सलूशन होता है M होगा वो मानस B लस मानस B स्क्राइब मानस 4AC over 2A अब B की वेल्यू क्या है? B की वेल्यू है 1 over R C ठीक है? A की वेल्यू है 1 और C की वेल्यू है 1 over N C तो अगर मैं इसमें plug-in करूं तो यह मानस B 1 over R C 10 मानस 1 over R square C square मानस 4 over L C divide by 2 हमने कहा ता इसके आप देख सकते हैं कि इसके तीन तरह के responses हो सकते हैं वो हम आज आपका quiz बीसी में होना था vertically damped over damped and under damped तो यह आपको conditions खुद पता हैं उन्हें बताना नहीं चाहरा आपको ठीक है? वो आप खुद देख लीजेगे ठीक है? तो अब हम आगे हैं तो हम क्या कर लेते हैं? यहां से बता सकते हैं कि अगर one over r square c square की very body है forward lc से है तो कौन सा case होगा? वो आपको पता है over damped है और अगर less है तो under damped है ठीक है? r square c square की value अगर less है तो क्या है? यह और ठीक है? under damped है और अगर दून इकुल है तो क्या हो जाएगा? critically damped हो जाएगा अब हमें values पता हैं circuit से हमारे पास जो register है वो है one kilo oh capacitor की value है one microfarad और जो inductor है वो है one millihenry तो one over rc से क्या answer आएगा? हो आजएगा 10 less to power 3 into 10 less to power minus 6 जो हो जएगा 10 less to power plus 3 ठीक है? इसका square लेंगे r square c square हो जाएगा 10 less to power 6 अच्छा one over rc से क्या answer आएगा? 4 over rc से sorry 4 10 less to power minus 3 10 less to power minus 6 यह आजएगा? 4 into 10 less to power plus 9 यह value बड़ी है? यह क्या है? small है? तो complex root आएगे यह conjugate आएगे आएगे आपके पास under damn case होगा? आपके पास ripples आएगे? वो हम last 10 discuss कर चुके हैं चले हम जाते हैं lab की तरह ठीक है? देखते हैं कि हमारे पास किस तरह का response आता है? ठीक है? circuit हमने draw कर लिया है हमने cursor लगा दिये हैं ठीक है? तीन current हम calculate करना चाहा है अब हम simulation करना चाहा है तो कौन सा analysis करना चाहा है हम? यहाँ पे आपको यह चीजें देने पढ़ेंगे यह 1 millisecond के बज़ाए हम इसको क्या कर देते हैं? 10 millisecond के लिए सब चला देते हैं वोगे 10 नहीं 50 millisecond के लिए चला देते हैं ठीक है? initial condition हम कर देते हैं user defined ठीक है? cursor हम लगा चुके हैं simulation ठीक है? वो steps आपको पता है जाने हम simulation start करके देखते हैं क्या आते हैं हमारे पास results ठीक है? यह अब आपके पास response आए ठीक है? क्यूंकि मैंने ज्यादा time के लिए simulation चलाई है तो मैं तोड़ा सा अगर इसको कम कर दो transient schematic में चला जाता हूं ठीक है? simulation को मैं कदरता हूं अगर हम इसको चलाए simulation को चला दे ठीक है? यह आजाती ही आपके पास simulation तो अब आपको यहां से पता चल जाएगा कि आपका जो green curve है इस इंडक्टर के cross current है blue जो आपके पास capacitor के cross है dark blue and light blue dark blue जो आपका resistor के cross है light blue आपकी capacitor के cross यह आजाते हैं आपके पास graphs यह आप change करते हैं क्योंके sinusites आ रहे हैं अब क्या कर सकते हैं अगर आप resistor के पिस्टर के वेरिव चेंज करेंगे आपके पास response क्या हो जाएगा? change हो जाएगा ठीक है? इसको तोड़ा देखें पिसमें बताता हूँ अच्छा एक वो एरर देर है कि आपने ग्राउंड नहीं लगाया यह ग्राउंड भी हम जहां पे लगा सकते हैं अब आप सिमुलेशन स्टार्ट कर यह एरर आपका इसको हम बंद भी कर सकते हैं ठीक है? अब देख सकते हैं कि क्या होता है चलिए थोड़ा सा में पॉस्ट करता है वीडियो यह रिज्यूम कर लेते हैं तो अब हम देखते हैं कि अगर रिजिस्टर की वेर्य हम चेंज करें तो क्या होगा? अब अगर रिजिस्टर की वेर्य हम करते हैं कम करके देखें तो देखें हमारे पास क्या एफेक्ट आता है? अगर आपके पास क्यापिस्टर हो जाएगा तो यह रिजिस्टर हो जाएगा क्यापिस्टर है वन माइक्रोफेर्ड माइक्रोफेर्ण करि मैं अब एफेर्य हमारे पास का दरिव जा जब एफेर्य है वाग in यहाएगा कि अच्वाइब कि अच्वाइब कि अच्वाइब कि अच्वाइब कि अच्वाइब अच्वाइब कर लें के अच्वाइब जो आपने नोट करना है वह स्मॉल होती जाएगा जैसे जैसे अंडर डियम से ओर डियम केस में आएगा यह ट्रांसिंट रिस्पांस प्रेजाते हैं जाते हैं और यहां से हम सिमुलेशन चला देते हैं स्टार्ट सिमुलेशन तो यह देखें यह एक दम से क्या हो रही है स्मॉल यह आप देख सकते हैं अब आप क्या करें अब अगर आप 50 रखें तो उसको भी आप देख सकते हैं 50 into 10 raise to power minus 6 यह हो जागा 1 over 5 into 10 raise to power minus 5 यह आजाएगा आपके पास 10 raise to power 5 divided by 5 यह 0.2 into 10 raise to power 5 यह 2 into 10 iso power 4 इसका स्कुयर लेंगे आपके पास या जाएगा 4 into 10 फावर 8 अब भी यह वैलिव छोटी होगी और यह क्या होगी बड़ी होगी तो आप 50 भी कर लें तब भी आपका किस होगा वो क्या होगा अंडर्डेम ही होगा ठीक है यहां से क्या करें इसको स्कीमेटिक है इसको और आख कम करें किसे हैं और हम यहां अडर्डेम ऑननों अडर्डेम है अगर्डेल। कि यह आपके पास 50 अब आप ट्रांजिए यह स्टेक है और यहां से हम क्या कर लेते हैं स्ट्राइट स्ट्राइशन कर लेते हैं यह आपके पादर पर इसको फोर्टी फाइब यह इस तरह से गर आप वह और इसको फोर्टी फाइब कर दें या फोर्टी कर दें तो यह और डेम केस में चलेंगे तो आपके पास जैसे एक वैली और ले रहते हैं इस तरह कर लेते हैं कि रिजिस्ट्री की वैल्यू हम ले रहते हैं for example 30 30 हम लेते हैं कि वन माइक्रो फेरेड है कि आपके पास कि ट्वंटी फाइब ले रहते हैं चले हैं हुआ है कि वन वर आर्ट से वेल जो आएगी वह आएगी 25 इंटु टेंड़ से पावर प्लस शिक्स तो यह आप देख सकते हैं 25 से आएगा और जिरो फोर इंटु टेंड़ सिक्स और यह विकार सकते हैं 4 इंटु टेंड़ सिपावर 4 अब इसका स्क्रेल लेंगे तो यह आजागा 8 इंट नहीं स्वरी 16 तो इसको आप लिक से 1.6 इंट और 4 वर एंट सी तो आप पहरी कर चुके हैं वह आया था 4 इंटु टेंड़ से पार 9 अब यह वेजिए वेजिए स्माव यह बढ़ी है 25 से भी हम कम कर लेते हैं इसको हम कर लेते हैं फार एक्जम्पल 15 15 के लिए आजाएगा 1 5 15 यह जाब वन वन वर यह आजाएगा 6.6 है ना स्क्वेर लेंगे तो यह आल्मोस बड़ी वेली जाएगी चलिए 10 ले ले लेते हैं अगर आप और आप क्या लेने अज़े किस्का स्क्वेर लेता अब बढ़ी होगी इस अजका स्क्राइब बेया बाढ़ी होगी कि यह सिमुलेशन करके पिर हम फतन कर लेते हैं निव श्वेयर में सिमुलेशन है स्चिमेटिक और इसको हम कर लेते हैं कि इस क्रीज कि यह सिमुलेशन कर लेते हैं कोई आपके पास अनस्राइड नहीं है यह आपको सरकर आचुका है ओर डेमर केस ठीक है तो यह आज की लेव यह आप कर दिया है ठीक है आप कोई भी नहीं है तो सॉरी अगर लेव हमने कंड़क करनी है ठीक है बहुत शुती है डार्पस कर्का होग歹 अचर के लेव करोड़ा आतको प्यजय है अंहां प्योड़ार गॉत्ट शेफ़ अंहां दूस्